पूरे देश में corona का कहर जारी है। ऐसे समय में सरकार ट्रक चालकों को अनदेखी कर रही है। पूरे दुनिया में corona संक्रमण का तांडव चल रहा है। सभी देश अपने अपने तरीके से लड़ रहे हैं, लेकिन भारत में भी इस बीमारी पीछे नहीं है। सरकार सभी देशवासियों को अपने तरीके से ख्याल रख रही है, लेकिन रीढ़ की हड्डी माने जाने वाले ट्रक इंडस्ट्रीज को अनदेखी कर रही है। 22 मार्च से लॉकडाउन चल रहा है। इसके चलते जीवन आवश्यक वस्तुएं एक राज्य से दूसरे राज्यों में लाने का काम ट्रक द्वारा किया जाता है। ये सब काम ट्रक चालक अपनी जान जोखिम में डालकर कर रहे हैं। ऐसे वक्त ट्रक चालकों को रास्ते में जो परेशानियों का सामना करना पड़ता है, ये परेशानी किसी को नजर नहीं आ रही। इस कारण भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा के संस्थापक नरेंद्र मिश्रा ने INBCN NEWS को बताया, लॉकडाउन के चलते पूरे राज्यों में संचार बंदी का कानून के कारण आने जाने के लिए पाबंदी लगी हुई है। ऐसे वक्त में सिर्फ ट्रक ही एकमात्र जरिया है जो जीवन आवश्यक वस्तुएं यानी अनाज, सब्जी, फल, फ्रूट, दवाई, प्याज जैसे अनेक वस्तु एक राज्य से दूसरे राज्य में लाने का और ले जाने का काम करते हैं। ऐसी स्थिति में जो ट्रक चालक दिन रात गाड़ी चलाकर माल को सही समय पर जरूरतमंद जगहों पर पहुंचाते हैं, ऐसे ट्रक चालकों को केंद्र सरकार या राज्य सरकार द्वारा कोई भी मदद नहीं मिल रही। चालक रास्ते पर चलते समय एक समय का भोजन तक नसीब नहीं होता। कोई ट्रक चालक बीमार होता तो डॉक्टर नसीब नहीं होते। राज्य का चेक पोस्ट चालू है, कहीं भी डॉक्टर के कैंप नहीं है, ऐसी जानकारी ट्रक चालकों ने दी है।
सर मैं कलकत्ता से बॉम्बे चलने वाला ड्राइवर हूँ सर। मैं corona के महामारी के चक्कर में हम लोग भी ड्राइवर लोग कच्चा माल लेके सर महाराष्ट्र से कलकत्ता जा रहे हैं सर। और माल उधर से न मिलने के कारण हम लोग एमटी आते हैं सर महाराष्ट्र। लेकिन सर रोड में हम लोग को कोई तरह की महामारी के वास्ते कोई सैनिटाइजर या खाने पीने का सुविधा सर कहीं भी हम लोग की नहीं दी जा रही है सर। हम लोग का सर सुविधा हो रहा है खाने पीने के लिए, फिर भी हम लोग पब्लिक के लिए सर रोड पे मर रहे हैं हम लोग। और यहाँ से एम टी आ कर के भूखे प्यासे फिर इधर से लोड ले जा रहे हैं कच्चा माल हम लोग सर पब्लिक के लिए, लेकिन हम लोग के लिए कोई सुनवाई नहीं है सर। हम लोग सर खाने पीने के लिए सुविधा मांग रहे हैं और क्या मांगेंगे सर। और हम लोग को परिवार के लिए कुछ सुविधा चाहिए सर। हम लोग तो दूसरे के लिए मर रहे हैं, हम लोग के लिए कोई नहीं मर रहा सर।
सर हम कलकत्ता से आए हैं। हम लोग को रास्ता में कोई सुविधा नहीं मिल रहा है। हम लोग कच्चा माल लेके जा रहे हैं, पब्लिक को सेवा कर रहे हैं। हम लोगों को कोई सेवा रास्ता में कोई दवा बीरा कुछ भी सेवा नहीं मिल रही है। वो, वो कुछ भी नहीं हो रही है, सैनिटाइजर फाइजर कुछ नहीं हो रही है। हम लोग पब्लिक को सेवा कर रहे हैं, हम लोग को कुछ होना चाहिए। खाना भी कुछ भी नहीं मिल रही है।
बीआरपीएस के संस्थापक नरेंद्र मिश्रा ने कहा कि सरकार से मांग है ट्रक माल भरने या खाली करने जाते हैं ट्रक और ट्रक चालकों को सैनिटाइजर करना चाहिए। ऐसे नहीं किया गया तो बीमारी फैलने का खतरा रहता है। ड्राइवर लोगों को दो टाइम का भोजन की व्यवस्था भी सरकार ने करनी चाहिए। ड्राइवर का सुरक्षा के लिए जीवन बीमा करनी चाहिए, साथ ही तीन महीने के बैंक की किस्त माफ कर देना चाहिए।
हम देश के अपने यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को नतमस्तक प्रणाम नमस्कार करता हूँ कि आज जो हमारा देश corona संक्रमण से जूझ रहा है, लड़ रहा है, परेशान हो रहा है, उसमें से हमारे पूरे हर देश के नागरिक एक भारतीय सैनिक के रूप में काम कर रहे हैं। हम माननीय मोदी जी से प्रार्थना करते हैं कि केंद्र सरकार व सभी प्रदेश की सरकारें, राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार मिलकर आज जो हमारे ट्रक ड्राइवर्स आज पूरी दुनिया घर के अंदर लॉकडाउन है, सरकार के कायदे नियम का पालन कर रही हैं और हम दूरी बना के रखे हुए हैं जिससे हमारे corona संक्रमण पे कोई असर हमारे को ना पड़े। आज वो स्थिति में हमारे देश के ट्रक चालक ड्राइवर एक रोड के सिपाही के तरह काम कर रहे हैं। आज उन पे कोई भी सुविधा प्रशासन के तरफ से, सरकार के तरफ से नहीं दी जा रही है। जैसा कि हमारी मांग है, भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा का संस्थापक होने के नाते हम सरकार से मांग करते हैं, प्रदेश सरकार से मांग करते हैं, भारत सरकार से मांग करते हैं, परिवहन मंत्री माननीय केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी साहब से मांग करते हैं कि अगर कोई भी गाड़ी बॉर्डर पे, हर बॉर्डर एमपी के, यूपी के, छत्तीसगढ़ के, पूरे बॉर्डर इंडिया के चालू हैं, पूरे बॉर्डर पे फोर्स पुलिस लगाई गई है, गाड़ी वालों को कोई तकलीफ नहीं हो रही है, पैसे का लेन देन व्यवहार सब प्रकार से बंद है, अवैध एंट्री वसूली पूरी तरह से बंद है। सरकार को हमने धन्यवाद देना चाहता हूँ इस विषय पे। लेकिन गाड़ी वालों को सैनिटाइज नहीं किया जा रहा है, गाड़ी वालों को कोई उचित व्यवस्था दवाई पानी की नहीं की गई है। हमारी सरकार से एक निवेदन है कि हर 200 किलोमीटर पर डॉक्टरों का कैंप बैठाया जाए, जिससे ड्राइवरों को मेडिकल चेकअप किया जाए और उनके अगर कोई तबीयत खराब, सर्दी जुकाम या corona से संक्रमित कोई भी लक्षण पाए जाते हैं तो उनको यथाशक्ति उनकी दवाई की जाए, जिससे अपने परिवहन का आवागमन कर सकें। आज हमारे गाड़ी का मुख्य मुद्दा है कि जब हम गाड़ी लोड करते हैं या अनलोड करते हैं, उस समय गाड़ी का सैनिटाइजर होना चाहिए। हम गाड़ी बनने भेजते हैं गोडाउन में, तो गोडाउन के कंपनी का काम है गाड़ी सैनिटाइजर करके गाड़ी को लोड करे, और जहाँ गाड़ी अनलोड होती है तो वहाँ सैनिटाइजर करके गाड़ी अनलोड करे और ड्राइवर को सुरक्षित बैठा है, जिससे लेबर भी सुरक्षित रहेगी, देश का नागरिक भी सुरक्षित रहेगा। इस विषय में हम सरकार का केंद्र ध्यान आकर्षित करने के लिए हमने मीडिया वालों का सहारा लिया हूँ। सभी मीडिया वालों से मैं नम्र निवेदन है कि आज की स्थिति को देखते हुए, महामारी को देखते हुए, सरकार के जो लॉकडाउन किया हुआ, सरकार की गाइडलाइन को देखते हुए हमें सबका कर्तव्य पालन है कि हम सरकार के नियम कायदे कानून के साथ चले और सरकार भी एक ट्रक चालक ड्राइवर को भी अपने नियम के तहत चलाने की कोशिश करें, जिससे वो हजारों करोड़ों लोगों का जीवन यापन अपने हाथ में लेके चल रहा है, मजबूरी में चल रहा है, अपना परिवार चला रहा है, अपना देश का परिवार चला रहा है, एक सिपाही के तौर पे अपना काम कर रहा है। हम सरकार से निवेदन करते हैं, एक से लेकर दस गाड़ी के ओनर्स पहले भी जीएसटी नहीं लगती थी, उनका टैक्स माफ, सर्विस टैक्स नहीं लगता था, टीडीएस नहीं करता था। आज उसी तरह से जो उन्होंने परेशान हो रहे थे, कम से कम छः महीने सरकार इनके रियायत भी दे, इन पे सोचे और इनको कैसा इनको चलना है कैसा नहीं चलना है, इस पर सरकार निर्णय ले। कम से कम एक ट्रक ड्राइवर को 50 लाख का इनका बीमा कराया जाए, जिससे इनको सुख दुख आने में इनका एक जीवन कवर के तौर पर काम करे और अपने परिवार को भी सुरक्षित रखे। हाथ जोड़ के निवेदन करता हूँ कि मेरी ये इस आवाज़ को प्रधानमंत्री तक, प्रदेश के मुख्यमंत्रियों तक पहुंचाया जाए, जिससे हमारा एक रोड का सिपाही, एक ट्रक ड्राइवर सुरक्षित रहे और लोगों को सुरक्षित लेके चले। आज हमने ये सब बोलता हूँ, घर में रहो, सुरक्षित रहो, इसी उद्देश्य के साथ में जय हिंद, जय भारत।
केंद्र सरकार सबका साथ सबका विकास का नारा तो लगाती है, लेकिन उस पर अमल नहीं करती। INBCN NEWS के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।